नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GTV INDIA NEWS पर। आज हमारे साथ मौजूद हैं Shamli के वार्ड नंबर 11 से जिला पंचायत सदस्य पद के उम्मीदवार चौधरी NaseemAdv जी। स्वागत है सर आपका GTV INDIA NEWS पर।
Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, आप वार्ड नंबर 11 से जिला पंचायत सदस्य पद की तैयारी कर रहे हैं समाजवादी पार्टी के टिकट पर, तो आपकी क्या मुद्दे हैं चुनाव लड़ने में?
ऐसा है, मुझे विधायक जी द्वारा और एमपी साहिबा द्वारा समाजवादी के समर्थन से इस वार्ड से लड़ाया जा रहा है। मेरा मेन मुद्दा ये है, अगर मैं चुनाव जीतता हूँ तो मैं जो भी अपने जितने भी गांव हैं उनमें ज़्यादा से ज़्यादा विधायक जी की और एमपी साहब की मदद से कार्य कराऊंगा और कोशिश करूंगा कि शिक्षा के क्षेत्र में भी कोई अच्छा काम हो।
तो आपके जो क्षेत्र है, आपका जो वार्ड है, इसमें मुख्य समस्या क्या है?
ये सभी समस्याएं हैं, सब देहात का है। अभी सारी शिक्षा की काफ़ी कमियां हैं, या जो सड़कें ऐसी हैं जिन्हें जिला पंचायत से काम होना चाहिए था। हमारे जो यहाँ से जिला पंचायत के चेयरमैन हैं, उन्होंने मोस्टली काम इस क्षेत्र में नहीं किया। सारा का सारा जो भी काम किया उधर अपने उधर की क्षेत्र में किया है।
तो इस क्षेत्र की अपेक्षा हुई है,
पूरी उपेक्षा हुई है और जो यहाँ से जिला पंचायत अभी मौजूदा है उन्होंने इस पर कभी कोई ध्यान नहीं दिया।
तो आप जो चुनाव लड़ेंगे इस बार, तो आपका विकास का मुद्दा रहेगा, विकास और शिक्षा में आप,
बिल्कुल बिल्कुल विकास और शिक्षा ही महत्वपूर्ण मुद्दा होगा मेरा।
तो अगर जनता ने आपको मौका दिया तो आप सबसे पहले अपने क्षेत्र के लिए क्या कार्य करना चाहेंगे?
अगर मुझे जनता ने मौका दिया और ऊपर वाले ने मुझे इस चुनाव में जितवाया तो मैं सबसे ज़्यादा कोशिश करूंगा कि मेरे क्षेत्र में शिक्षा और जो खेल कूद जो है इसके लिए विशेष प्रबंध हो।
आप, आपका जो मुकाबला है, आप जो यहाँ से जिला पंचायत सदस्य है, यहाँ के Kairana के पूर्व सांसद के परिवार से भी उनका ताल्लुकात है, तो आप कैसे,
ऐसा है, हकीकत में तो ये क्षेत्र विधायक Nahid Hasan का क्षेत्र है, हमारा किसी से कोई मुकाबला ही नहीं है। जो बीजेपी के सपोर्टेड प्रत्याशी हैं, ऊपर वाले ने चाहा उन्हें हम बहुत आसानी से हरा देंगे।
तो आप अपनी जीत को लेकर आश्वस्त हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, ऊपर वाले ने चाहा हंड्रेड परसेंट हमारी जीत होगी।
आप जीत के प्रति पूरे आश्वस्त हैं, लेकिन आपकी जीत का वो क्या है समीकरण, किस आधार पर आप अपनी जीत इतनी?
ये जो हमारे Kairana ब्लॉक का ही ये पूरा का पूरा जो वार्ड है Kairana ब्लॉक का ही है। हमारे यहाँ से इस जो वार्ड में है चौधरी Nahid Hasan का एक तरफा का वोट है। सभी गांवों में विधायक जी की अच्छी पार्टी है और मजबूत स्थिति है। ऊपर वाले ने चाहा विधायक जी के सहयोग से हम बहुत अच्छे मतों से इस वार्ड से जीतेंगे।
तो ये थे Shamli के वार्ड नंबर 11 से जिला पंचायत सदस्य पद के उम्मीदवार चौधरी NaseemAhmad एडवोकेट जी। इन्होंने बताया कि यह किस तरह से चुनाव लड़ेंगे और इनकी क्या रणनीति है, और अगर जनता ने इन्हें मौका दिया तो यह शिक्षा और स्वास्थ्य एवं जो क्षेत्र में विकास कार्य नहीं हो पाए उनको पूरा करने का काम करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे चैनल से बात करने के लिए।
Thank you, thank you, बहुत बहुत आपका भी विशेष।